ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे ये क्लास टेंथ का Chapter 1 है, Civics हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, तो सबसे पहले ये देखेंगे कि आ, Belgium, Belgium को आप कैसे पहचानोगे, सबसे पहले ये तो ये जान लेते हैं, और Sri Lanka को हम लोग कैसे पहचानेंगे वो देखेंगे। तो अगर Belgium की बात करें तो ये Belgium का फ्लैग है, यानी झंडा। जिस प्रकार से इंडिया का अपना झंडा होता है उसी प्रकार से Belgium का झंडा है, जिसमें आप देख रहे हो ब्लैक कलर है, देन येलो है, देन रेड है, ठीक है। तो ये किसका झंडा है, ये Belgium का है। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हो कि Belgium का यहाँ पर है। Sri Lanka की अगर हम बात करते हैं तो Sri Lanka का जो फ्लैग होता है वो इस रूप में दिखाई देता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो।
अच्छा,
अंकल थोड़ा सा एक मिनट इम्पोर्टेंट बात करना है।
ये यहाँ पर हो गया, ये हो गया फ्लैग ऑफ Sri Lanka, ठीक है।
तो बात करते
तो ये Sri Lanka का फ्लैग हो गया, और यहाँ पर हम लोग देखेंगे ये हो गया आपका Belgium का। और ये दो बातें हम लोगों को यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम फ्लैग के माध्यम से इसको रिकॉग्नाइज करेंगे और जो इसका मैप होगा मैप के माध्यम से इन दोनों को देखेंगे। इन दोनों के बीच में कुछ डिस्ट्रीब्यूट है, अलग-अलग एग्जाम्पल्स हम लोग को लेके समझेंगे कि झगड़े का कारण क्या रहे हैं देश के बीच में। सो, यहाँ पे एक वर्ड हम लोग यहाँ पे देखेंगे जो एक नया शब्द आपके लिए आएगा, इथनिक शब्द आएगा, यानी कि ये इसका मतलब होता है जातीय, है ना। एथनिक का मतलब क्या होता है, जातीय होता है। तो अब इसका क्या मतलब है पहले अच्छे से अंडरस्टैंड कर लेते हैं, क्योंकि अभी बीच में हम लोगों का फ्लो ना टूटे इसलिए हम पहले इस चीज़ को समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ऐसा सामाजिक विभाजन जिसमें हर समूह अपनी अपनी संस्कृति को अलग मानता है, यानी यह साझी संस्कृति पर आधारित सामाजिक विभाजन है। किसी भी जातीय समूह के सभी सदस्य मानते हैं कि उनकी उत्पत्ति समान पूर्वजों से हुई है और इसी कारण उनकी शारीरिक बनावट और संस्कृति एक जैसी है। जरूरी नहीं है कि ऐसे समूह के सदस्य किसी एक धर्म के मानने वाले हों या उनकी राष्ट्रीयता एक हो। तो जातीय हम किसे कहेंगे, या फिर अगर हम बात करते हैं कि एथनिक किसे कहेंगे, तो कह रहा है कि एक सामाजिक मतलब एक सोशल डिवीजन होता है, अ सोशल डिवीजन, और ये किसके आधार पे होता है, बेस्ड ऑन शेयर्ड कल्चर, यानी कि संस्कृति के आधार पे, कल्चर के आधार पे एक सोशल डिवीजन होता है और उसी को हम एथनिक कहते हैं।
ठीक है, तो people belonging to the same ethnic group believe in their common descent because of similarities of physical type or of culture or both. They need not always have the same religion or nationality. जैसे कि कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, जैसे अगर हम बात करते हैं जैसे कि हमारे झारखंड में क्या है, आदिवासी है, और हमारे ही झारखंड में हम लोग देखते हैं कि हिंदू समाज भी है, हमारे ही भारत में देखते हैं कि मुस्लिम समाज भी है। लेकिन जब आदिवासी की बात करते हैं तो उनका धर्म में भी अलग हो सकता है, ठीक है, वो एक आदिवासी है लेकिन उनका कल्चर कल्चर बहुत डिफरेंट हो जाता है। उन उनका क्या है कि वो नेचर को वर्शिप करते हैं, उस कल्चर को लेकर चलते हैं। लेकिन जो हिंदू धर्म होता है वो दूसरे कल्चर को लेकर चलता है, और जो मुस्लिम वो दूसरे कल्चर को लेकर जाता है, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि सेम ही रिलीजन के होंगे या नेशनलिटी भी उनका सेम होगा, ये भी ज़रूरी नहीं है। कल्चर भी उनके क्या होंगे, डिफरेंट हो सकते हैं। तो वो कल्चर के आधार पे जो अलग अलग डिवीजन्स होते हैं, सोशल डिवीजन जो होते हैं, उसी को हम लोग एथनिक या जातीय विभाजन कहा करते हैं। तो एथनिक शब्द ये समझ में आना बहुत ज़रूरी है, जिसको हम हिंदी में जातीय कहते हैं। मतलब कल्चर के आधार पे जो सोशल डिवीजन है उसी को हम इथनिक या जातीय कहते हैं। चलिए अब इससे रिलेटेड अब हम लोग यहाँ पे चैप्टर को कवर करते हैं। Belgium यूरोप का एक छोटा सा देश है। क्षेत्रफल में हमारे हरियाणा राज्य से भी छोटा। इसकी सीमाएं फ्रांस, नीदरलैंड, जर्मनी और लक्समबर्ग से लगती है। इसकी आबादी एक करोड़ से थोड़ी अधिक है, यानी हरियाणा की आबादी से करीब आधी। इस छोटे से देश के समाज की जातीय बनावट बहुत जटिल है। देश की कुल आबादी का 59% हिस्सा फ्लेमिश इलाके में रहता है और डच बोलता है। शेष 40% लोग वोलोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं। शेष एक फीसदी लोग जर्मन बोलते हैं। राजधानी ब्रुसेल्स के 80% लोग फ्रेंच बोलते हैं और 20% लोग डच भाषा। देखिए यहाँ पे भाषा का बंटवारा हो रहा है, तो इसको हम लोग समझेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे
तो तुम हमको इस तरह बोली तो
हमको नजर
Belgium शब्द हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो बेल
तुम ही को नहीं कह रहे बारे में तुम लोग बोली ये बात वो बात थोड़ा ठीक नहीं लगा।
हम बोले?
Belgium क्या है? एक यूरोप का बहुत ही छोटा सा कंट्री है। Belgium एक कंट्री है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। Belgium क्या है? एक कंट्री है और ये यूरोप का एक बहुत छोटा है, लेकिन कितना छोटा है इसको कंपैरिजन करना है। तो इसका अगर हम लोग कंपैरिजन करें तो देखेंगे कि ये जो है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल के हिसाब से यानी एरिया के हिसाब से हमारा कंट्री में एक राज्य है हरियाणा राज्य। इस राज्य हरियाणा राज्य से भी बहुत छोटा है। Belgium का जो एरिया है, एरिया के हिसाब से हरियाणा जो स्टेट है झारखंड का, उससे भी बहुत छोटा है। फिर भी Belgium क्या है? एक कंट्री है, एक देश है, इस बात का ध्यान रखना है। अब इसके जो बॉर्डर्स हैं, इसकी सीमाएं किन किन से टच कर रहा है, तो कह रहा है फ्रांस से, नीदरलैंड से, जर्मनी से और लक्समबर्ग से, ठीक है। एक दो तीन चार, चार ऐसे इनके बॉर्डर्स हैं। किसके? Belgium के। इसकी आबादी एक करोड़ से थोड़ी अधिक है, यानी हरियाणा की आबादी से करीब आधी। अच्छा, पॉपुलेशन के बारे में अगर हम देखें तो जो Belgium की पॉपुलेशन है वो क्या है? हरियाणा से आधा आबादी है। हरियाणा की जितनी आबादी है उससे भी मतलब उसका जस्ट लगभग आधा आबादी Belgium में है। एरिया भी छोटा है हरियाणा से, और हरियाणा की जो आबादी आबादी है उससे आधा लगभग Belgium में लोग हैं। फिर भी ये एक कंट्री के रूप में स्थापित है Belgium. इस छोटे से देश के समाज की जातीय बनावट बहुत जटिल है। अब यहाँ पर देखना है कि जो इसका एथनिक बनावट है, एथनिक जो कंपोजिशन है, अब यहाँ पर भी देखिए कितना भिन्नता आ गया। जबकि आप सोचिए कि भारत का एक छोटा सा हरियाणा क्षेत्र, भारत का एक छोटा सा हरियाणा क्षेत्र से भी छोटा है Belgium, और वहां पर इतना डाइवर्सिटी है कि एथनिक के आधार पर अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग हैं और उसके बावजूद वो कैसे एक हैं या किस तरह का विवाद है उस देश के बीच में, वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो देश की कुल आबादी का 59% फीसदी फ्लेमिश इलाके में रहता है। 59% लोग कहाँ रहते हैं? फ्लेमिश इलाके में रहते हैं और डच बोलते हैं। इसकी भाषा कैसी है? डच भाषा है, डच भाषा बोलते हैं। अब रह गए 40% लोग, तो ये 40% लोग किस क्षेत्र में रहते हैं? तो वोलिनिया क्षेत्र में रहा करते हैं, वोलिनिया क्षेत्र में। और ये किस तरह की भाषा बोलते हैं? तो ये फ्रेंच भाषा बोला करते हैं।
और जितने बाकी बच गए वो क्या बोलते हैं? जर्मन बोलते हैं, जिसकी राजधानी क्या है? ब्रुसेल्स। यहाँ पे 80% लोग फ्रेंच बोलते हैं और 20% लोग डच भाषा बोलते हैं। तो ऐसा क्यों हम लोग कर रहे हैं अभी थोड़ी देर में समझ में आएगा। अब इसको एक लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज में भी कवर करते हैं, उसके बाद इसका हम लोग एक शॉर्ट रिवीजन भी देखेंगे। Belgium is a small country in Europe, smaller in area than the state of Haryana. It has borders with France, the Netherlands, Germany and Luxembourg. It has a population of a little over 1 crore, about half the population of Haryana. तो वहाँ पर Belgium में पॉपुलेशन कितना है? हाफ ऑफ द हरियाणा है, ठीक है। The ethnic composition of this small country is very complex. Of the country's total population, 59% lives in the Flemish region and speak Dutch language. Another 40% people live in the Wallonia region and speak French. ठीक है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि वेलोनिया में क्षेत्र में रहने वाले फ्रेंच बोलते हैं, बाकी remaining 1% of the Belgians speak Germans. In the capital city Brussels, 80% people speak French, while 20% क्या बोलेंगे? डच। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इसको शॉर्ट रिवीजन करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, हम लोग यहाँ पे Belgium को देखते हैं कि आपका Belgium है कहाँ पे। अब थोड़ा सा मैप के माध्यम से, तो ये जो मैप है आप देख सकते हैं कि Belgium लिखा हुआ एक बहुत ही छोटा सा कंट्री है। ठीक है, अब Belgium के जो भी बाउंड्रीज है, देखिए यहाँ पे जर्मनी से शेयर कर रहा है बाउंड्री। ठीक है, अगर आप लोगों ने हिटलर का जो पढ़ा था चैप्टर, उसमें भी क्योंकि आ, कैसे युद्ध हुआ था, क्या हुआ था first world war second world war में, तो ये सब प्रभावित हुए थे। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे जर्मनी, जर्मनी से ये बाउंड्री शेयर कर रहा है, और किससे कर रहा है, तो यहाँ पे देखिए लक्समबर्ग से ये कर रहा है, फिर फ्रांस के साथ ये बाउंड्री शेयर कर रहा है, ठीक है, और किस कंट्री के साथ कर रहा है वो भी देखते हैं। ठीक है, और एक आपका है नीदरलैंड्स, नीदरलैंड के साथ भी ये बाउंड्री अपना शेयर कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो Belgium है, Belgium किन किन कंट्री के साथ अपना बाउंड्री शेयर करता है, नीदरलैंड्स, जर्मनी, लक्समबर्ग और फ्रांस, इन सब के साथ अपना बाउंड्री शेयर कर रहा है। यहाँ पर आपको दिखा दिया। तो ये Belgium एक एशिया का ही पार्ट है, ठीक है। चलिए आगे की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं और अभी हम लोगों ने क्या देखा है तो इसको भी थोड़ा स्टडी करते हैं। तो Belgium के बारे में हम लोगों ने क्या देखा कि ये क्या है, एक स्मॉल कंट्री है यूरोप में, ठीक है। यूरोप का एक बहुत ही छोटा सा कंट्री है, smaller than Haryana in area, यानी हरियाणा से भी बहुत छोटा कंट्री है ये, ठीक है। इसकी पॉपुलेशन क्या है, लगभग वन करोड़ है, ठीक है, यानी कि हरियाणा में दो करोड़ है आबादी, तो इसकी लगभग एक करोड़ आबादी है, यानी जस्ट उसका हाफ। ज्योग्राफी अगर हम देखें इसका Belgium का, तो Belgium फ्रांस के साथ, नीदरलैंड के साथ, जर्मनी के साथ और लक्समबर्ग के साथ क्या करता है, अपना बाउंड्री शेयर करता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब अगला यहाँ पे देखेंगे। अब देखिए एक चीज़ और यहाँ पे देखना है, मैप के थ्रू भी हम लोग यहाँ पे भी समझेंगे, ठीक है, और यहाँ पे भी हम लोग जानेंगे। पॉपुलेशन के आधार पे देखते हैं, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि Belgium का जो कंपोजिशन है बहुत ही कॉम्प्लेक्स एथनिक कंपोजिशन उसका है, ठीक है, यानी कि जातीय के आधार पर बंटवारा किया गया है। तो फ्लेमिश रीजन में कितने परसेंट लोग रहते हैं, 59% लोग रहते हैं, और इनकी भाषा क्या है, डच भाषा है, ठीक है। और वेलोनिया रीजन में 40% लोग रहते हैं और ये फ्रेंच भाषा बोलते हैं। बाकी जो एक परसेंट बच गए वो जर्मन भाषा बोलते हैं। और जो ब्रुसेल्स है, जो कि एक कैपिटल है, तो वहाँ पे 80% लोग क्या बोलते हैं, फ्रेंच भाषा बोलते हैं, और 20% लोग वहाँ पे डच बोला करते हैं, ठीक है। सो अब यहाँ पर हम लोग डायग्राम के माध्यम से भी देखेंगे कि क्या है। अब यहाँ पे देखिए ब्रुसेल्स, ठीक है, ब्रुसेल्स, ठीक है, ये वाला कलर जहाँ दिखाई दे रहा है, कहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप नोट करो, यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो ब्रुसेल्स जो है, वन मिनट में इसको दिखा भी देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपका ब्रुसेल्स है, ठीक है, ये छोटा सा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, तो ये आपका क्या हो गया, ब्रुसेल्स, ठीक है। तो ब्रुसेल्स में देख रहे हैं कि कितनी यहाँ पर आ, भाषा बोलने वाले किस तरह के लोग हैं, क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके रीजन को भी आप देख सकते हो, ठीक है। 80% फ्रेंच भाषा यहीं पे बोलते हैं और 20% डच बोलते हैं लोग इस वाले एरिया में, ठीक है। अगला देखिए वेलोनियन, यहाँ पे क्या है, रेड कलर का, तो रेड कलर आप देख लीजिए, इसकी एरिया तो बहुत बड़ी दिखाई दे रही है, ठीक है। और यहाँ पर जो लैंग्वेज बोला जाता है इसकी आबादी है 40 परसेंट, ठीक है, और यहाँ पे फ्रेंच भाषा बोली जाती है, ये रेड वाला पूरा हिस्सा में। और उसके बाद यहाँ पे देखिए इस तरह का जो येलो है जिसमें फ्लेमिश एरिया है, तो फ्लेमिश एरिया यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा आपको दिखाई देगा, ठीक है। ये पूरा जो येलो पार्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये पूरा आपका क्या है, फ्लेमिश है। तो फ्लेमिश रीजन में कितने सारे लोग रह रहे हैं, 59% पॉपुलेशन रह रहा है, और इनकी भाषा क्या है, डच है। तो ये हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि डच भाषा बोलने वाले लोग हैं। बाकी अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि इस तरह का जो मैप में दिखाई दे रहा है ये जर्मन स्पीकिंग करते हैं, जैसे कि आपको एकदम जस्ट किनारे वाला हम लोग यहाँ पे ये वाला देखिए किनारे जो इस तरह का दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जर्मन स्पीकिंग करने वाले लोग हैं, ठीक है। तो चलिए ये सब चीज़ें क्यों इन्फॉर्मेशन दी जा रही है आपको पता चल जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे किस किस नियम कानून को चेंज किया गया, कैसे किया गया, क्या विवाद था, वो सब हम लोग यहाँ पे भी धीरे धीरे जानेंगे, समझेंगे, ठीक है। चलिए आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अल्पसंख्यक फ्रेंच भाषी लोग तुलनात्मक रूप से ज़्यादा समृद्ध और ताकतवर रहे हैं। तो कह रहे कि जिनकी संख्या जो फ्रेंच भाषा बोलते थे वो सबसे ज़्यादा क्या थे, अमीर थे और पावरफुल भी थे। भारत में भी आप देखिए कि ब्राह्मण जो हैं वो अल्पसंख्यक हैं, लेकिन वही सबसे ज़्यादा रिच भी रहे और पावरफुल भी रहे। तो हमेशा एक चीज़ नोट करना, जब भी आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो, Civics पढ़ते हो, तो देखना कि जो कम संख्या के लोग हैं ना, वही हमेशा बहुसंख्यक पे ज़्यादा राज करता है। वो पावरफुल भी होता है, अमीर भी होता है। इस चीज़ का ध्यान रखना, ये हमेशा आपको एक पैटर्न दिखाई देगा। अभी भारत में भी सबसे ज़्यादा अमीर कौन है, गिने चुने कुछ कास्ट के लोग, लेकिन जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा S C S T O B C की, उनके पास दौलत बहुत कम है या बहुत ही पावरफुल नहीं है वो। तो हमेशा जो अल्पसंख्यक रहा है वो हमेशा पावरफुल रहा है, अमीर भी रहा है। तो ये ऐसा ही यहाँ पर भी हम लोग को दिखाई दे रहा है पैटर्न कि जो अल्पसंख्यक, जो माइनॉरिटी वाले लोग हैं और जिसकी भाषा क्या है, फ्रेंच है, वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, रिच है, अमीर है और पावरफुल भी है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। बहुत बाद में जाकर आर्थिक विकास और शिक्षा का लाभ पाने वाले डच भाषी लोगों को इस स्थिति से नाराजगी थी। इसके चलते 1950 और 1960 के दशक में फ्रेंच और डच बोलने वाले समूह के बीच में तनाव बढ़ने लगा। अब ध्यान देना है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या होता है कि दो गुट के बीच में क्या हो रहा है, अब यहाँ पे टेंशन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। क्या टेंशन क्रिएट हो रहा है, और ये तुरंत टेंशन क्रिएट नहीं हुआ था, बहुत जाके आगे जाके हुआ था।
बहुत बाद में जाकर इनका आर्थिक विकास होता है और इनको एजुकेशन का लाभ मिलता है। और ये कौन लोग थे? डच भाषा बोलने वाले लोग थे। और इसलिए वो क्या थे? नाराज चल रहे थे, क्योंकि इनको जो है आर्थ, इनका आर्थिक विकास बहुत बाद में हो रहा था, इन तक एजुकेशन भी जो है आ, बहुत लेट से इनको मिल रहा था, ठीक है। तो इस बात से जो फ्रेंच भाषी लोग हैं और जो डच बोलने वाले लोग हैं उनके बीच में एक टेंशन क्रिएट होना शुरू हो गया। जैसे कि आप अपने भारत को देख लीजिए कि ब्राह्मण लोग काफ़ी एजुकेटेड थे और जिसको S S T O B C के जो लोग थे वो कम एजुकेटेड थे या बहुत सालों के बाद इनको पढ़ने का मौका मिला। आर्थिक रूप से भी S S T O B C, O B C वाले लोग जो थे वो कमज़ोर थे और ऐसे कुछ लोग जो थे वो आर्थिक रूप से बहुत मजबूत थे, तो उन दोनों के बीच में भी नाराज़गी रहा है, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पर भी, लेकिन भाषा के आधार पर हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पर कोई कास्ट के आधार पर नहीं, भारत में क्या है कास्ट के आधार पर हो रहा था और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक लैंग्वेज प्रॉपर वे में या कल्चरल बेसिस पे यहाँ पे डिवीजन हो रहा है, ठीक है। तो ये भाषा बोलने वाले लोग अलग कल्चर फॉलो करते थे, ठीक है, और जो फ्रेंच भाषा बोलते थे वो अलग कल्चर फॉलो करते थे। तो इन दोनों के बीच में क्या होता है, एक तरह का तनाव पैदा हो जाता है। किस लिए होता है ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि आर्थिक विकास इनका बाद में होता है और एजुकेशन भी इनको बाद में मिलता है। इसके चलते 1950 और 1960 के दशक में फ्रेंच और डच बोलने वाले समूह के बीच में तनाव बढ़ गया। तो ये कब बढ़ा था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 1950 और 1960, यानी कि सोच लीजिए कि हमारा देश आज़ाद हो चुका था उस समय 1947 में, ठीक है। उसके तीन साल बाद आप यहाँ देख रहे हैं 1950 और, और जैसे हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन कब लागू हो गया था, छब्बीस नवंबर, छब्बीस जनवरी 1950 को, है ना, जिसमें हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट हो रहा था। उसमें देखिए उन्नीस सौ पचास और 1960 के बीच में क्या हो गया था, जो फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं और जो डच बोलने वाले लोग हैं उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा क्या हो गया, तनाव का माहौल क्रिएट हो गया। अब जाहिर सी बात है इसमें नरसंहार होगा, एक अधिकार के लिए लोग यहाँ पे क्या करेंगे, मांग करेंगे। तो वही सब हम लोग यहाँ पे अब यहाँ पे देखेंगे। इन दोनों समुदायों के टकराव का सबसे तीखा रूप ब्रुसेल्स में दिखा। तो यहाँ पे आपको देखना है कि ब्रुसेल्स में इसका सबसे ज़्यादा आपको दिखाई देगा बहुत ही तीखा रूप। नाउ यह एक विशेष तरह की समस्या थी। डच बोलने वाले लोग संख्या के हिसाब से अपेक्षाकृत ज़्यादा थे, लेकिन धन और समृद्धि के मामले में कमज़ोर और अल्पमत थे। तो देखिए डच बोलने वाली, डच बोल, भाषा बोलने वाले जो लोग थे संख्या के हिसाब से तो बहुत ज़्यादा थे, इनकी आबादी बहुत ज़्यादा थी डच बोलने वाले लोगों की, लेकिन अगर हम बात करें धन के मामले में या फिर इनकी समृद्धि के मामले में तो ये बहुत ही ज़्यादा कम पड़ते थे।
नाउ अब हम लोग देखते हैं, the minority French speaking community was relatively rich and powerful. This was resented by the Dutch speaking community who got the benefit of economic development and education much later. This led to tensions between the Dutch speaking and French speaking communities during the 1950s and 1960s. The tension between the two communities was more acute in Brussels. Brussels presented a special problem. The Dutch speaking people constituted a majority in the country but a minority in the capital. Okay, तो चलिए आगे की तरफ देखते हैं, इसका एक शॉर्ट रिवीजन लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं इस मैप के भी हिसाब से। यहाँ पे आप देख लीजिए, यही है आपका Belgium. यहाँ पे जो हरा कलर का आपको जो दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, ग्लोब में हम लोग इसको देख रहे हैं, ये हरा कलर का, तो यही आपका क्या है, इसको मैं यहाँ से भी दिखा देता हूँ। देखिए ये हरा कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है छोटा सा, यही आपका Belgium है, ठीक है, ओके। तो ये ग्लोब की बात थी, ग्लोब में हम लोगों ने इसको देखा। ओके, अब इसमें हम लोगों को क्या देखना है, थोड़ा सा हम शॉर्ट रिवीजन इसका लेते हैं। टेंशन इन Belgium, तो Belgium में क्या होता है, टेंशन क्रिएट हो जाता है। तो किन के किन के बीच में होता है और कब होता है, तो यहाँ पर माइनॉरिटी फ्रेंच, ठीक है, स्पीकिंग फ्रेंच बोलने वाले लोग जो जिनकी संख्या क्या थी, कम थी, यानी माइनॉरिटी में थे, लेकिन ये बहुत ही पावरफुल थे और रिच थे, ठीक है। एक तो ये थे, और दूसरा किन के साथ, डच स्पीकिंग कम्युनिटी था। ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एजुकेशन का बेनिफिट इनको बहुत बाद में मिलता है, और resettlement towards the French speaking community, ठीक है। तो टेंशन इमर्ज कब हुआ था, 1950 से लेकर 1960 में। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि एक फ्रेंच भाषा बोलने वाला और एक डच भाषा बोलने वाले लोगों के बीच में यहाँ पे क्या था, टेंशन था Belgium में। अब ब्रुसेल्स जो कि कैपिटल था, तो यहाँ पे स्पेशल प्रॉब्लम क्रिएट हो गया था। क्या स्पेशल प्रॉब्लम था कि डच स्पीकिंग बोलने वाले मेजोरिटी में थे और डच स्पीकिंग जो थे कैपिटल में क्या थे, माइनॉरिटी थे, यानी कि समृद्ध नहीं थे, वहाँ पे कमजोर पड़ रहे थे। तो एक स्पेशल प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा था कि संख्या में तो ज़्यादा है लेकिन उनके पास दौलत कम है, उनके पास कैपिटल कम है, ठीक है। तो एक एक्यूट टेंशन दोनों के बीच में आ गया था ब्रुसेल्स में।
अब आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। आइए इस स्थिति की तुलना एक और देश से करें। तो अब हम लोग बात करेंगे श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका को भी आप लोग देख चुके होंगे कहाँ पे श्रीलंका है, ठीक है। पहले इसको शिलोंग के नाम से जाना जाता था और अभी आप लोगों को मालूम भी होगा कि अभी जस्ट आज का न्यूज़ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, कल के न्यूज़ में भी, कि श्रीलंका और अभी भारत के बीच में एक डिस्ट्रीब्यूट क्रिएट कर दिया गया है पॉलिटिकली, कि एक जो एरिया था जिसको इंदिरा गांधी एक्चुअली नेहरू जी बहुत पहले कुछ एरिया दे दिए थे, किसको, श्रीलंका को। तो अभी उसको लेके बीजेपी वाले लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट किए हैं कि ये तो नेहरू जी ने ऐसा ऐसा कर दिया था। तो जिस पे एक टिप्पणीकरण किया गया कि भाई अभी आप सरकार में हो दस साल में, तो आपने क्या किया, उस चीज़ को वापस क्यों नहीं ले लेते हो आप उस एरिया को। तो एक बहुत बड़ा डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पर भी अभी क्रिएट हुआ है। तो अगर आप लोग चाहें तो इसको न्यूज़ में भी देखिएगा, अभी रिसेंट जो श्रीलंका में हुआ है। तो श्रीलंका एक द्वीपीय देश है जो तमिलनाडु के दक्षिणी तट से कुछ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो याद रखिएगा तमिलनाडु, ये यहीं से आपका बहुत सारा और भी इंफॉर्मेशन मिलेगा। श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में भाषा को लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट रहा है। वहाँ पे बुद्ध धर्म को फॉलो करने वाले लोग हैं श्रीलंका में, यहाँ पे तमिल लोग थे, उनके बीच में बहुत ज़्यादा मछुआरे के बीच में था। प्रभाकरन बहुत बड़ा एक नस, न, नस्लवादी था जो बम से उड़ा दिया था राजीव गांधी को, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें यहाँ पर आपको जानने को मिलेगा। तो श्रीलंका क्या है, श्रीलंका तमिलनाडु के दक्षिणी तट से कुछ किलोमीटर की दूरी पर है, यानी कि आप कह सकते हैं कि श्रीलंका तमिलनाडु के आसपास में है। इसकी आबादी किसकी, श्रीलंका की आबादी करीब दो करोड़ है। श्रीलंका की आबादी कितनी है, दो करोड़, जो कि हरियाणा के बराबर है। हरियाणा जो कि हमारे भारत में है, एक स्टेट है, ठीक है। तो हरियाणा में जितनी आबादी है उतनी आबादी श्रीलंका में है। तो सोचिए कितना छोटा है, हम लोग का एक स्टेट है, लोग का एक वो देश है। Belgium तो इससे भी छोटा हो गया पॉपुलेशन के आधार से भी और एरिया के आधार से भी, फिर भी एक Belgium एक दूसरा कंट्री है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे कहा जाता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बहुत बड़ा काम किया था कि हर जितने भी राजा रजवाड़े थे सबको आपस में मिलाया और तब जाके ये यूनियन ऑफ स्टेट्स बनाया। नहीं तो अभी आपको भी यहाँ पे कितने सारे देश बीच बीच में मिल जाते हैं। झारखंड से दूसरे जगह पे जाते तो दूसरा कंट्री कहलाता, वीजा के साथ जाना पड़ता, ठीक है। तो सोचिए कि छोटा छोटा एरिया के आधार पे भी, पॉपुलेशन के आधार पे भी क्या हुआ है, कंट्री बन गया है। तो यहाँ तक हम लोगों को समझ में आ गया कि श्रीलंका की जो आबादी वो हरियाणा की जितनी आबादी उतनी के बराबर है। दक्षिण एशिया के अन्य देशों की तरह श्रीलंका की आबादी में भी कई जाति समूहों के लोग हैं। अब यहाँ पे भी हमको देखना है कि श्रीलंका में भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है।
श्रीलंका की आबादी में भी कई जाति समूह हैं। यहाँ पर भी मतलब कि अलग अलग एथनिक के लोग हैं, ठीक है। सबसे पहले प्रमुख सामाजिक समूह सिंहलियों का है, ठीक है। सिंहली एक तरह का समूह है जिसकी आबादी कुल जनसंख्या की चौहत्तर फीसदी है, यानी कि श्रीलंका में इसकी आबादी चौहत्तर फीसदी है। फिर तमिलों का नंबर आता है जिनकी आबादी कुल जनसंख्या का अठारह फीसदी है, तो तमिल लोग भी वहाँ पर हैं जो कि अठारह परसेंट है। तमिलों में भी दो समूह हैं, एक तो श्रीलंकाई मूल के लोग हैं और एक तमिल मूल के लोग हैं, ठीक है। तो अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा इसको स्टडी कर लेते हैं। Let us compare this to the situation in the another country. Sri Lanka is an island nation just a few kilometers off the southern coast of Tamil Nadu. It has about 2 crore people, about the same as Haryana. Like other nations in the South Asia region, Sri Lanka has a diverse population. The major social group are the Sinhala speaker, जो कि 74% है, and the Tamil speakers 18%. Among Tamils there are two subgroups. Tamil natives of the country are called Sri Lankan. ठीक है, श्रीलंका जैकलिन फर्नांडिस जो एक हीरोइन है वो श्रीलंका का ही है, ठीक है। तो और हिंदुस्तानी तमिल जो कि औपनिवेशिक शासनकाल में बागानों में काम करने वाले के लिए भारत में लाए गए लोगों की संतान है। ध्यान से यहाँ पे समझना, हिंदुस्तानी तमिल जो कि औपनिवेशिक शासनकाल में बागानों में काम करने के लिए भारत में लाए गए लोगों की संतान है, ठीक है। तो आ, हिंदुस्तान में जो तमिल रह रहे हैं, ठीक है, तो जब कॉलोनियल पीरियड था, जब अंग्रेज़ों का शासनकाल चल रहा था, तो बागान में काम करने के लिए उनको भारत में लाया गया था, तो उसकी संतान है ये लोग, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि मौजूदा श्रीलंका के नक्शे पर गौर करें तो पाएंगे कि तमिल मुख्य रूप से उत्तर और पूर्वी प्रांतों के प्रांतों में आबाद हैं। अधिकतर सिंहली भाषा भाषी लोग बौद्ध हैं। तो देखिए यहाँ पर भी भाषा का बात आ रहा है। जो बुद्धिस्ट लोग हैं जो कि 74% हैं जिसकी आबादी, वो कौन सी भाषा बोल रहे हैं? सिंहली भाषा बोल रहे हैं, ठीक है। और उनका रिलीजन क्या है? तो वो बौद्धिस्ट है। जबकि तमिल भाषी लोगों में कुछ हिंदू हैं और कुछ मुसलमान हैं, तो कुछ मुसलमान भी हैं कुछ हिंदू भी हैं। श्रीलंका की आबादी में ईसाई लोग का हिस्सा सात फीसदी है और वे सिंहली और तमिल दोनों भाषाएं बोलते हैं। तो सात सेवन परसेंट जो आबादी है किसकी? ईसाई लोगों की। वो दोनों भाषा बोलते हैं, सिंहली भाषा भी बोलते हैं और तमिल भी। तो अभी हम लोग बोले कि सिंहली भाषा कौन बोल रहे थे? बुद्धिस्ट धर्म के लोग, ठीक है। भाषा अलग है, धर्म इनका अलग हो रहा है। तमिल जो भारतीय मूल के भी लोग हैं और कुछ अलग वहाँ मतलब श्रीलंका मूल के भी लोग हैं, और इसमें ईसाई लोग भी रह रहे हैं सेवन परसेंट में, ठीक है। तो ये सब आंकड़े बड़े इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इससे बहुत हम लोग एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन तक पहुंचेंगे। अभी डेटा आपको दिया जा रहा है कि किसके पास क्या है, क्या दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट था, ये भी आपको समझ में आएगा। ओके, तमिल्स जो कि तेरह परसेंट है, the rest whose forefathers came from India as plantation workers during the colonial period are called Indian Tamils. As you can see from the map, Sri Lankan Tamils are concentrated in the north and the east of the country. Most of the Sinhali speaking people are Buddhist, while most of the Tamil are Hindus or Muslims. There are about 7% Christians who are both Tamil and Sinhala. अब थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग आगे देखेंगे। श्रीलंका को आप यहाँ पे मैप में देख सकते हैं, ये हम लोगों का इंडिया है और इंडिया के ठीक सामने आपको जो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है ये वाला हिस्सा, दैट इज श्रीलंका, ठीक है। तो यहाँ श्रीलंका है, ठीक है। श्रीलंका में जैसे मैंने आपको कहा कि जो आप लोगों ने हीरोइन का नाम मैंने जो लिया जैकलिन का, उसको वो वहीं की रहने वाली है, ठीक है। सो अब आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं श्रीलंका। श्रीलंका क्या है? एक आइलैंड है, ठीक है। तो ज्योग्राफी में आप समझ सकते हैं कि आइलैंड किसे कहते हैं, ठीक है। तो ये मैंने प्रीवियस क्लासेस में भी बताया है और अभी ज्योग्राफी वाले सेक्शन में बताऊंगा अभी आइलैंड का क्या डेफिनेशन है, आप कैसे समझोगे, ठीक है। तो श्रीलंका क्या एक आइलैंड है, ठीक है, जो कि तमिलनाडु के आसपास में है। पॉपुलेशन इसकी कितनी है श्रीलंका की? तो दो करोड़ लगभग है, जो कि हरियाणा के बराबर है। अब इसका ज्योग्राफी देखते हैं, ये कहाँ पर लोकेटेड है? साउथ एशिया रीजन में लोकेटेड है। पॉपुलेशन क्या है इसकी? डाइवर्स पॉपुलेशन है, यानी कि अलग-अलग जाति के लोग रहते हैं, ठीक है। तो सिंहली भाषा बोलने वाले कितने हैं? 74%, जो कि किस कास्ट के आते हैं, किस धर्म के लोग आते हैं? कास्ट अलग चीज़ होता है और धर्म अलग चीज़ होता है। तो इनका धर्म क्या था? इनका धर्म जो था वो बुद्धिस्ट था, ठीक है।
तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि कौन-कौन भाषा बोलने वाले वहाँ पे लोग हैं। दूसरी बात है तमिल बोलने वाले कितने हैं, अठारह परसेंट हैं, और ये श्रीलंका के रहने वाले ही तमिल लोग हैं जो कि तेरह परसेंट हैं, और इंडियन तमिल कितने हैं वो आपको मालूम चल गया, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग देखते हैं जो कॉलोनी पीरियड में लाए गए थे। अब उसके बाद आते हैं हम लोग concentration concentration of Sri Lanka Tamil in the northern and east. Majority किसकी है वहाँ पर, बुद्धिस्ट धर्म मानने वाले लोगों जो सिंहली भाषा बोलते हैं उनकी मेजोरिटी सबसे ज़्यादा है, ठीक है, ओके। और majority of Tamil are Hindus and Muslims, और तमिल में सबसे मेजोरिटी हिंदू और मुस्लिम वहाँ जात के लोग हैं, तमिल वाले लोग, ठीक है। सेवन परसेंट वहाँ क्रिश्चियन लोग हैं जो तमिल भी बोलते हैं और सिंहली भाषा भी बोला करते हैं। अब ज़रा सोचिए कि ऐसी स्थिति में क्या हो सकता है, क्या हो सकता था। Belgium में डच भाषी लोग अपनी बड़ी संख्या के बल पर फ्रेंच भाषी और जर्मन भाषी लोगों पर अपनी इच्छाएं थोप सकते थे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आ रहा है। यहाँ पे हमें क्या देखना है कि Belgium का भी उदाहरण हम लोग देखे थे, तो Belgium में एक तो डच भाषा बोलने वाले लोग थे, ठीक है। दूसरी बात, डच भाषा जो बोलने वाले लोग थे उनकी संख्या क्या थी, बहुत बड़ी थी। और दूसरा क्या था, फ्रेंच भाषा बोलने वाली, ठीक है। और तीसरा क्या थे, जर्मन भाषा बोलने वाले। तो ये तो क्या कर सकते थे, फ्रेंच बोलने वाले और जर्मन बोलने वाले लोगों पे क्या कर सकते थे, थोप सकते थे कि आपको भी डची भाषा बोलना है, आपको भी मेरे ही कल्चर फॉलो करना है। जैसे कि अगर अभी हम लोग देखते हैं भारत में, तो भारत में हिंदू धर्म की ज़्यादा है और मुस्लिम, ईसाई, इन सब की जनसंख्या कम है। तो क्या ऐसा नहीं लग रहा है कि गवर्नमेंट भी जो है हिंदू राष्ट्र बनाने के नाम पर एक तरह का थोप रहा है मुसलमानों पर, ईसाइयों पर, बुद्धिस्टों पर, ठीक है। तो इस तरह का हो सकता है कि जिसकी संख्या भारी होती है वो दूसरे पे थोप सकता है। लेकिन यहाँ पे देखते हैं कि Belgium में किस तरह का सॉल्यूशन निकलता है, श्रीलंका में क्या सॉल्यूशन निकलता है, वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे। इससे उनके बीच की लड़ाई और बढ़ जाती, संभव था इससे देश बंट जाता। जाहिर सी बात है जिस तरह का अगर आबादी वहाँ पे था तो कंट्री वहीं श्रीलंका में ही टूट जाता, यानी कि फ्रेंच बोलने वाला एक दूसरा कंट्री बन जाता, डच बोलने वाला एक अलग कंट्री बन जाता, ठीक है। श्रीलंका में भी यही हो जाता। भारत में हुआ ही धर्म के आधार पे मुस्लिम जो है वो अलग हो गए, पाकिस्तान टूट के अलग बन गया, बांग्लादेश भी वहाँ पर धर्म के आधार पर ही अलग हो गया।
तो उस तरह से अलग अलग कंट्री बन जाते, ठीक है। तो संभव था इससे देश बंट जाता और ब्रुसेल्स पर दोनों पक्ष अपना अपना दावा ठोकते। Sri Lanka में सिंहली आबादी का बहुमत और ज़्यादा था और वे लोग मुल्क में अपनी मनमानी चला सकते थे। आइए अब यह देखें कि असल में दोनों देशों में क्या-क्या हुआ। अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे तो समीकरण हम लोग देख लिए हैं कि Sri Lanka में किसकी आबादी ज़्यादा था और Belgium में किसकी आबादी ज़्यादा था और इसका क्या परिणाम निकलेगा, वो हम लोग अभी देखेंगे कि किस तरह का वहाँ पे घटना चक्र चलेगा, कॉन्स्टिट्यूशन का लेवल क्या रहेगा, वो सब चीज़ें हम लोग यहाँ पे समझेंगे। दूसरी बात यहाँ पर, just imagine what could happen in situation like this. In Belgium the Dutch community could take advantage of its numeric majority and force its will on the French and German-speaking population. This would push the conflict among communities further. This could lead to a very messy partition of the country. Both the sides would claim control over the Brussels. In Sri Lanka, the Sinhali community enjoyed an even bigger majority and could impose its will on entire country. Now let us look at what happened in both these countries. अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं, घटना चक्र भी देखेंगे, लेकिन थोड़ा यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं। Belgium में क्या था, डच बोलने वाली जो थी वो एक्चुअली उसकी मेजोरिटी बहुत ज़्यादा था, तो वो एडवांटेज ले सकता था। Potential for forced imposition on French and German speaking population, तो वो थोप सकते थे किन के ऊपर, फ्रेंच बोलने वाले और जर्मन बोलने वाले लोगों के ऊपर अपनी मनमानी थोप सकते थे। Escalation of the conflict among the communities, risk of messy partition, partition होने के भी चांसेस थे। Dispute over the control of Brussels, Brussels में वहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारा डिस्प्यूट भी हो सकता था। Sri Lanka का भी एग्जाम्पल हम लोगों ने देखा कि सिंहली भाषा बोलने वाले जो कि बुद्धिस्ट थे वो भी थोप सकते थे किन के ऊपर, जो वहाँ पे रहने वाले ईसाई थे, जो तमिल थे, उनके ऊपर, ठीक है। तो फाइनली अभी हम लोग यहाँ पे देख रहे थे कि Belgium में क्या हो रहा था, Sri Lanka में क्या हो रहा था, और इस पूरे चैप्टर में इन दोनों का एग्जाम्पल लेते हुए हम लोग कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में जानकारी भी हासिल करेंगे। Okay, it's time to answer the question कि आपने अभी तक सही से कवर किया है कि नहीं किया है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आता है, what is the approximate population in sorry of Belgium. Belgium में लगभग कितने पॉपुलेशन है? ऑप्शन ए कहता है ओवर टू करोड़, ऑप्शन बी कहता है अराउंड वन करोड़, ऑप्शन सी कहता है less than one crore, option D कहता है मोर देन थ्री करोड़। क्या सही जवाब होगा?
Belgium में कितनी आबादी है?
Option A.
Option C.
इसका सही जवाब है अराउंड वन करोड़। Belgium में लगभग एक करोड़ की आबादी है। अगला आते हैं, अगला क्वेश्चन में देखते हैं, what percentage of Belgium's population lives in the Flemish region? Flemish region में Belgium के कितने सारे पॉपुलेशन रहते हैं? Option A 59%, 40%, 80%, 20%।
Fifty nine percent.
और
Option A.
Option A.
सही जवाब ऑप्शन ए है 59%। अगला, which language is predominantly spoken in the Flemish region of Belgium? Belgium के फ्लेमिश रीजन पर सबसे ज़्यादा की किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? French, option B Dutch, option C German, option D English.
Dutch.
German.
German.
और
German.
Confirm Flemish region, Flemish region में पॉपुलेशन देखिए 59% था और ये क्या बोलते थे? डच बोला करते थे। फ्लेमिश रीजन, ये जो येलो पार्ट है पूरा यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ये वाला है फ्लेमिश रीजन, ठीक है, डच भाषा बोलने वाले लोग थे। ओके, तो इसका सही जवाब होगा option B. Next, in which region of Belgium do 80% of the people speak French? French बोलने वाले 80% लोग Belgium के किस रीजन में रहते थे? Option A Flemish region, option B Wallonia region, option D German speaking region, option D Brussels region.
Option D.
Option D.
Option D है ब्रुसेल्स में 80% लोग रहते थे ना, जो वहाँ पे खास तरह का एक स्पेशल वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया था। Okay, fifth question, what was the what was a significant cause of tension between the Dutch speaking and French speaking communities in Belgium during the 1950s and 1960s?
यानी कि Cause of tension, यानी कि क्या कारण क्या था टेंशन होने का किसके बीच में, जो डच स्पीकिंग थे और जो फ्रेंच स्पीकिंग थे।
Language difference.
और ये 1950 और 1960 के बीच में ये एक टेंशन क्रिएट हुआ था।
Option D.
ऑप्शन ए कहता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट डिस्पैरिटीज़ के कारण, ऑप्शन बी कह रहा है एजुकेशनल डिफरेंसेस के कारण, ऑप्शन सी कह रहा है रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए थे, ऑप्शन डी कह रहा है लैंग्वेज डिफरेंसेस के कारण।
Option D.
Option <coughs> D.
A.
इसका सही जवाब है इकोनॉमिक डेवलपमेंट डिस्पैरिटीज़। वहाँ पे इकोनॉमिक जो था और जो एजुकेशनल था उन दोनों का डिफरेंसेस भी वहाँ पे देखने को मिला था।
C.
तो इसका बेसिकली तो इकोनॉमिक ही अभी इस आधार पे होगा, क्योंकि जो फ्रेंच बोलने वाले लोग थे जिसकी संख्या बहुत ही कम थी, लेकिन वो बहुत पावरफुल थे और बहुत ज़्यादा रिच थे, ठीक है। जबकि जो डच बोलने वाले लोग थे वो आबादी में ज़्यादा थे, लेकिन उनके पास दौलत बहुत कम थी, आर्थिक विकास उनका बहुत देर से हुआ था। अगला, which ethnic group constitutes the majority in Sri Lanka? तो किस तरह का एथनिक ग्रुप जो है श्रीलंका में मेजोरिटी में था? ऑप्शन ए कह रहा है तमिल स्पीकर्स लोग, सिंहला स्पीकर्स लोग, Indian Tamils and Sri Lanka Tamils.
Option B.
B.
Option C.
इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, सिंहली भाषा बोलने वाले लोग की मेजोरिटी सबसे ज़्यादा जो बौद्ध धर्म को मानते हैं, ठीक है। अगला question, what potential consequences were mentioned regarding the situation in Belgium and Sri Lanka? Peaceful resolution through the dialogue, risk of messy partition and conflict escalation. C कह रहा है smooth integration of diverse community. D कह रहा है implementation of strict government control.
Option B.
Option B.
तो ये सही जवाब है, क्योंकि ज़्यादा संभावना था कि दो क्या हो जाए, बंटवारा हो जाए वहाँ पर, इसके आधार पर, तो ये हम लोगों को वहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रहा था।